चलिए आईए f of fx calculate करते हैं तो f of fx calculate करने के लिए क्या करेंगे है एक्स की जिएगए fx रख देते हैं 3-fx और fx लाई कर रहा है 2 से 3 के भी चुक्त है अब इसके बाद चुक्कि हमको fx function ही vary कराना है तो fx का graph बना लेते हैं और reason wise value put कर देते हैं तो fx का graph जो है वो 0 से 2 के बीच में कुछ और है 2 से 3 के बीच में कुछ और है 0 पर इसकी value कितनी है 1 2 पर value कितनी है 3 इसके बाद 1 पर value कितनी है 2 2-1 1 और 3 पर value कितनी है जीरो यह आगया है अब हमें जो fx function डील करना है उसके दो reason है पहला reason है 0 से 2 तो पहला reason हमने बनाया है जीरो से लेके 2 के बीच में है यह point हो गया 2 फस चीजन हो गया दूसा reason है 2 से 3 के बीच में यह दूसा reason हो गया अब आई यह थे पॉइंट 2 फसरा है 2 किस लाइन के लांग फसरा है 1 प्लस एक्स 1 प्लस एक्स 2 के बरावर कब होगा जब अब हम f of fx लिखने जा रहे हैं अब आज आ रही है सबको अब अब देखो ध्यान से सबसे पहले हम reason डील कर रहा है 0 से 2 वाला यानि यह reason में fx की दो definition पार्ट ले रही है इस वाली definition को हम कहेंगे 1 प्लस एक्स इस वाली definition को हम कहेंगे फिर जब एक्स को हम कहां से कहां काउंट कर रहे है तू से 3 काउंट कर रहे है अच्छा तू को हम इंक्लूट करेंगे तो वैसे ही excluded है तब कौन सी definition काम कर रही है 3 माइनस x वाली यहीं पर यानि 1 प्लस 3 माइनस x और जबकि x कहां से कहां काम कर रहा है तू से 3 अब और second वाले reason में जब x 2 से 3 है तो second वाला half आगे second वाले half में यह वाली portion है यानि यह कौन सा है 1 प्लस x इस वाले function में और वो भी कहां से 1 से लेके 2 था अचा fx को 2 लेना यानि x को 1 लेना है यहां पर और fx को 3 नहीं लेना यानि x को 2 नहीं लेना है तो इसका मतलब 1 include करते वे 2 exclude करते वे 3 माइनस 1 प्लस x रख देंगे अब इसके बाद तुरंत हम इसमें x equal to 1 and x equal to 2 चेक करेंगे तो x equal to 1 क्या है discontinuous और x equal to 2 भी क्या है discontinuous क्या यह बाद दिखी सबको अब इसमें पूछा क्या किस टाइप की discontinuity हो पताइए कि लास्ट लास्ट रिवाइज नहीं किये क्या कि अगर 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 मैं x equal to 3 इंक्लूड कर लेता है तो x equal to 3 पर पहला सवाल continuity है discontinuity जल्दी बताओ वैसे तो 3 इंक्लूड नहीं है मानलों चेक करते तो क्या करते क्या 3 पर लिमिट एक्जिस कर रही है यस क्या 3 पर वैल्यू डिफाइन है नो तो अगर x equal to 3 चेक करना पगता तो इसमें कौन सी discontinuity होती है कि मिसिंग पॉइंट कि मिसिंग पॉइंट कि रिवेवल टाइप डिसकंटीनूटी समझ में आया कि नहीं भाई क्या ये बाद सबको समझ में आ रही है नहीं भाई क्या कि अधिनिवस है कि अधिनिवस अधिन के अधिनिवस फंक्षन है या नहीं यह बताव मुझे इसमें कोई भी कि डिसकंटीनिवस हिस्टन है क्यों ये सारे पॉलिनूमियल है या तो कंटीनिवस हो सकता था दो और प्ले वैलू भी माइनस बना रही है वन पे भी माइनस बना रही है वन के बाद भी माइनस बना रही है तो कंटीनिवस हो गया है कि लियर है वही अब आपको निकालना है f of gx और इसके डिसकंटीनिवस पॉइंट बताने है जल्दी बताइए गलत नहीं होना चाहिए f of gx क्या आएगा 1 प्लस gx when gx lies between 0 से 2 and 3 माइनस gx when gx lies between 2 से 3 तो किसका ग्राप बनाएंगे इसमें gx का तो gx का ग्राप जड़ा ड्राव कर लो तो माइनस 1 से 1 के बीच में और 1 से 3 माइनस 1 से 1 के बीच में तो माइनस x है तो यह ना माइनस 1 और यह 1 इसके बाद आओ तो 1 से 3 के बीच में x माइनस 2 है तो 1 पर value कितनी आ रही है अरे उल्टा बना दिया माइनस x बनाना ऐसा होगा कुछ ठीक है ना यह 1 हो जाएगा और यह माइनस 1 फिर यहाँ पर value 1 ही आ जाएगी और 3 पर value भी 1 ही आ जाएगी यह कुछ ऐसा आ जाएगा देखो ध्यान से यह 2 से pass कर जाएगा अब हमें 2 reason लेने हैं इसके पहला reason कौन से लेना है 0 से 2 वाला तो 0 से 2 वाला reason पिक कर लो यह हो गया 2 तो यही एक reason है 2 से 3 वाला reason बनाने का मतलब ही नहीं क्योंकि उस reason में तो कोई function आएगा ही नहीं बज़े reason बना लेते है बट उस reason में तो कोई function आएगी नहीं तो waste हो गया 0 से 2 में दोनों definition उठा के रख दीजे दिख रहा है कि नहीं भई बोलो तो 0 से 2 में पहली definition कहां से जाएगी minus 1 से 1 तक में आएगी और फिर 1 से लेके नहीं पहली definition कहां से कहां तक आएगी minus 1 से 0 तक और फिर 2 से 3 तक तो इसका मतलब अगर मैं f of gx फंक्शन लिखूं तो क्या लिखूंगा बताओ x को मैं लाई कराऊंगा कहां से कहां तक minus 1 से 0 और definition में क्या रखूंगा minus x तो 1 minus x और फिर मैं कहां से कहां लूँगा 2 से 3 और अब मैं क्या रखूंगा 1 plus x minus 2 तो इसका मतलब यह क्या आ जाएगा 1 minus x when x lies between minus 1 से 0 and minus sorry 2 से 3 x minus 1 देख लीज़े कोई confusion आ रहा हो तो बताइए क्या यही आया सब discontinuous हो जाते है यह question ही खाची आता है देखिए question दो पार्ट में है आपने तो पढ़ाई दाने number line चलती है तो उसमें number rational ही rational चलते है तो अगर मैं किसी x equal to a की बात करूं और a को मैं rational कह दूँ तो a के just never root का जो number होगा a plus h या a के जो just never root का number होगा a minus h यह दोनों number जो होंगे वो irrational हो जाएंगे अगर a rational है और अगर मैं a को irrational बोल दूँ तो जो इसके never root के number a plus h और a minus h होंगे यह दोनों क्या हो जाएंगे rational हो जाएंगे क्या यह बाद समझ में आती है तो पाद इसी concept को हम use करेंगे अगर हम कहा दें कि x equal to a पहले चेक करते हैं किसी rational number पर और फिर चेक कर लेते हैं किसी irrational number पर तो पहले rational पर अगर हम चेक करें तो a plus h और a minus h पर value निकालने पड़ेगी नेवर हुट में तो लेचल निकालो तो f of extending to 0 f of a minus h निकालोगे a minus h कैसा है irrational है तो उस पर value कितनी आएगी minus of a minus h, h को 0 10 कराओगे तो minus h आ जाएगा अगर इस पर हम right hand limit निकालेंगे तो limit as tending to 0 पर f of a plus h आएगा अभी भी यह क्या है यह rational है a plus h तो यह value minus of a plus h आएगी मतला अभी भी यह minus a आ जाएगा अचा अगर हम a पर value निकालेंगे तो a rational है तो a output आ जाएगा अब अगर हम ए continuity करनी है तो a equal to minus a होना चाहिए for continuity समझ रहो कि नहीं ऐसा सिर्फ तभी हो सकता है जब a क्या होगा 0 बोलो भाई यह बात समझ पाए ऐसा सिर्फ तभी होगा जब a की value 0 होगी otherwise ऐसा नहीं होगा क्या यह बात सबको समझ में आ रही है यह बताओ मुझे यह सं there यह सा तो 0 ही ऐसा एक point होगा जहांपर यह क्या हो सकता है continuous उसके अलावा बाकि हर X पर यह क्या होगा हर rational value पे क्या होगा discontinuous क्या यह कहानी समझ पाए उसके लावा हर rational value पर यह क्या हो जाएगा discontinuous अब यही same काम हम किसके लिए करते हैं यह rational के लिए अब नेवर रूट की quantity क्या हो जाएगी rational अगर हम यहाँ पर LHL निकालेंगे तो same limit as tending to 0 f of a plus h करेंगे तो वो क्या आ जाएगा limit as tending to 0 a plus h क्योंकि अब x rational है तो a आ जाएगा राइट हैं लिमिट निकालेंगे तो limit as tending to 0 पर f of a plus h करेंगे अभी आ जाएगा limit as tending to 0 a plus h तो अभी भी a आ जाएगा और f of a निकालेंगे चुकि a irrational है तो minus a अभी भी for continuity क्या होगा a equal to minus a होगा क्या यह बार समझ पा रहे हो तो अभी भी a equal to 0 आएगा बट यह possible नहीं है तो कि एक ऐसा नंबर है एक ऐसा नंबर लिया है बताओ और यह output में क्या दे रहा है तो यहाँ पर कोई भी quantity possible नहीं है यानि सिर्फ एक ही point discontinuity आएगा अच्छा इतना सब करने का मतलब नहीं था यह दोनों जहां बराबर हो जाएं वहीं पर continuity आ जाएगी तो यह दोनों कहां बराबर हो सकते हैं 0 पर otherwise यह कभी बराबर नहीं हो सकत यह direct तरीका है यह लिखके करने का तरीका है यहीं पर मैं question आप से ऐसे पूछ लूँ कि fx is equals to x when x irrational 1-2x when x irrational यहीं पर मैं आप से कह दूँ fx 1-x when x rational and 2x-1 when x irrational बताइए तो यह कहां पर continuous होगा पहला वाला जहां पर x equal to 1-2 x equal to 1 by 3 only 1 by 3 is continuous point बाकी सारे point कैसे होंगे discount यह कहां होगा 1-x को 2x-1 के बराबर कर लेंगे यानि 3x equal to 2 x equal to क्या आ जाएगा वाई 2 by 3 x equal to 2 by 3 is only continuous point बाकी सारे कैसे आ जाएंगे discount यह direct करने का तरीका होगा अब इसमें जैसी equation दी जाएंगे इसके आप से आप सीधा simplify करके solve कर लेंगे क्या दिखिए जब भी इस तरह के question आपके सामने आएंगे जिसमें सारे discontinuous point निकालने होगे तो हम ऐसे चलेंगे सोच के बताओ मुझे यह वाला जो box access सिर्फ तभी discontinuous होगा जब x integer होगा यह तो ओके है कॉस वाला तो कभी discontinuous हो ही नहीं सकता तो इसका मतलब यह पूरा function अगर discontinuous होगा तो कहां होगा if discontinuity possible तो कहां होगा x belongs to integer otherwise बाकी सब्सक्राइब function कैसा है बोलिए अगर x को हम सारे real number ले integer को छोड़ कर तो fx कैसा function है कि continuous यह तो आपने पढ़ा है ना कि यह बात बताओ यह बात समझ में आई जो मैंने statement लिखा कि यह संब क्यों क्यों कि अगर इंटीजर को हम हटा दें यह function continuous यह function continuous और product of two continuous function is continuous तो इंटीजर को छोड़कर बाकी सब जगए function कैसा है continuous यानि हमें सिर्फ चेकिंग कहां पर करनी है इंटीजर पर अच्छा हम एक एक करके सारे इंटीजर तो चेक करने ही पाएंगे तो अभी इस टाइप की situation में क्या करते हैं जन्रल concept लगाते हैं हम x equal to a मान लेते हैं और a को एक इंटीजर कह देते हैं तो a पर चेक करना शुरू करते हैं सबसे पहले f of a निकालो तो box of a into cos of 2a minus 1 by 2 into pi बोलिए भाई तो यह value क्या a into 0 जीरो आ गई क्योंकि यह तो pi by 2 का odd multiple है और pi by 2 के odd multiple पर यह value हमेसा क्या हो जाएगी 0 अब आईए left hand limit पर आते हैं तो limit as tending to 0 a minus h रख देंगे तो box of a minus h into cos of 2a minus 2h minus 1 into pi by 2 अचा यह value तो a minus 1 आ गई जैसे इस पर आओगे limit as tending to 0 पर cos of 2a minus 1 minus 2h into pi by 2 तो अभी भी यह odd multiple of pi by 2 बनेगा है 0 tend कराने पर तो अभी भी यह 0 आ जाएगा right hand limit पर आ जाएगे limit as tending to 0 box of a plus h cos of 2a plus 2h minus 1 into pi by 2 यह क्या आएगा यह अभी भी odd multiple of pi by 2 आएगा तो अभी भी answer 0 आ रहा है इसका मतलब left limit देखे भई left limit right limit और value तीनों बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह बताओ मुझे बोलिए अगर तीनों बराबर आना है तो function सारे integer पर कैसा होगा कि नहीं होगा क्या यह बात सबको समय में आ रही है यह इसका मतलब क्या होगा यहां पर continuous for all x हो जाएगा इंटीजर के अलावा तो सब जुगे continuous था ही इंटीजर पर भी हमने क्या निकाल लिया continuous तो कि यहीं possible discontinuity हो सकती थी वो भी continuity आ गई तो function कैसा हो गया भई पर all x function कैसा हो गया भई continuous क्या है मेरी बात समझ पा रहे हो हां या ना में जवाब दो इस कोई confusion ना डाउट हो तो बताईए कि बोलिये वाई किसी को कोई confusion ना डाउट हो तो जवाब दो भाई कि क्या यह बात समझ में आ गई भाई कि यह सर्ट box of x plus 1 is not equal to 0 यानी box of x is not equal to minus 1 यानी x is not equal to minus 1 से 0 यानी domain क्या होगी all real but not minus 1 से 0 गुद अब इसके discontinuous point without sir screen please you